हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत कुमार आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो कैसे हैं आप सब लोग और कैसी चल रही है आप सबों की पढ़ाई? हम आशा करते हैं कि आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। और साथ ही साथ हम आपसे ये भी आशा करते हैं कि आप सब लोग इसके पहले के हम सबों के सारे वीडियोस को देखते आ रहे होंगे। विशेष रूप से बात करें तो इसके पहले के अर्थात preposition पार्ट वन के वीडियो को आप सबों ने इंग्लिश में ज़रूर से देखा होगा, और यदि किसी का छूट गया है तो आप प्लीज़ उस वीडियो को जाके ज़रूर देखिए। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आपके इंग्लिश के सेक्शन में, चाहे वो कॉमन एरर का सेक्शन हो, सेंटेंस इंप्रूवमेंट का सेक्शन हो, फिल इन द ब्लैंक्स का सेक्शन हो, आपके क्लोज टेस्ट का सेक्शन हो या आपके राइटिंग का सेक्शन हो, जो डिस्क्रिप्टिव आप आगे चल के देंगे, तो डिस्क्रिप्टिव जब आप लिखने जाएंगे वहाँ पे भी इसकी आपको ज़रूरत पड़ती है। किसकी? fix preposition की। fix preposition हम लोगों ने पढ़ा था preposition के पार्ट वन में। आज हम लोगों को no preposition का सेक्शन पढ़ना है। तो आज हमारा preposition का ये सेकंड लेक्चर है और इसमें हम लोग no preposition वाला सेक्शन पढ़ेंगे। देखिए, इसके बारे में हमने आपको पहले भी समझाया था, आज फिर हम आपको रिपीट कर रहे हैं। देखिए, preposition को हम लोग अलग-अलग सेक्शन में बांट के पढ़ते हैं। जैसे सबसे पहले कॉन्सेप्ट बेस्ड, दूसरा आता है fix preposition, तीसरा होता है no preposition, चौथा होता है phrasal verb. तो phrasal verb रटने की मतलब जैसे आप वोकैब रटते हैं, वर्ड मीनिंग जैसे आपको याद करना पड़ता है, सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, ओ डब्ल्यू एस, ठीक है, idioms and phrases, in the same way phrasal verb भी वोकैब का एक प्रकार से रोल प्ले करता है, ठीक है। तो उसकी अपनी कोई लिमिटेशन नहीं है, ठीक है, जैसे वोकैब का अपना कोई लिमिटेशन नहीं है, लेकिन जो, अ, phrasal verb या जो वोकैब के पार्ट बार बार रिपीट किए जाते हैं वो आपके SSC exam में देखने को मिलते हैं रिपीट होते हुए। तो इसीलिए आपको कहा जाता है कि प्रीवियस ईयर पेपर को सॉल्व कीजिए, या वोकैब भी आपको याद करना हो तो प्रीवियस ईयर पेपर से कीजिए, या वोकैब को याद करने का द बेस्ट ऑप्शन होता है कि आप मोर एंड मोर सेट लगाइए। जब आप ज़्यादा से ज़्यादा रीडिंग करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा आप सेट लगाएंगे, प्रैक्टिस करेंगे, तो वो सारे वर्ड आपको रिपीट होते हुए नज़र आते हैं। और ड्यू टू रिपीटिशन, चूँकि आप जो याद करते हैं कुछ दिनों के बाद आप भूल जाते हैं, यही हम सबों के साथ समस्या होती है, ठीक है। लेकिन जब आप उसको बार-बार रिपीट करते हैं तो ऑटोमेटिक आपका रिवीजन होता रहता है, और जब वो रिवीजन में बना रहता है तो हम लोग उसको आसानी से भूल नहीं पाते, ठीक है। चलिए, तो अब आज के इस preposition के सेकंड लेक्चर को हम लोग बिना किसी डिले के शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने के पहले हम आपको बताते चले कि हम लोगों का ये जो वीडियो है मंडे टू फ्राइडे में वीक में फाइव डेज आप सबको प्रोवाइड कराया जाता है।
इंग्लिश का video everyday Monday to Friday में आपको डेली शाम में पाँच बजे अवेलेबल होता है। तो यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर से हिट कर दें ताकि हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। ठीक है, और इसके बाद अगले क्लास से हम लोग मिलेंगे वोकैब में। ठीक है, वोकैब एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो वोकैब के सेशन को हम लोग अगले क्लास से अर्थात आज के बाद हमारा जो वीडियो जाएगा उसमें हम लोग शुरू करेंगे और बहुत जल्द हम लोग प्रैक्टिस सेट भी शुरू करने वाले हैं। ठीक है, तो अगले वीक से हम लोग का प्रैक्टिस सेट भी आ जाएगा। ठीक है, चलिए तो अब शुरू करते हैं आज के अपने इस क्लास को हम लोग। अब देखिए ये no preposition सबसे पहले होता क्या है। देखिए आपको स्क्रीन पे यहाँ सामने दिखाई दे रहा है मिसयूज ऑफ preposition. अब मिसयूज ऑफ इसी को preposition कहते हैं, ओमिशन भी कहते हैं, no preposition भी कहते हैं। अब इन तीनों में क्या समानता है, क्या असमानता है? तीनों एक दूसरे के सिनोनिम्स हैं। ठीक है, जैसे आप याद कीजिए, आप जब आर्टिकल पढ़ते थे तो आपको पढ़ाया गया था एडजेक्टिव में, क्या पढ़ाया गया था भाई हम सबों को? तो हम सबों को वहाँ पे पढ़ाया गया था कि ये जो बेस्ट है, बेस्ट क्या है? सुपरलेटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव है। तो इसके पहले हम लोग यहाँ क्या यूज़ करते थे? इसके पहले हम लोगों को बताया गया कि सुपरलेटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव के पहले हम लोग हमेशा और हमेशा क्या यूज़ करेंगे? आर्टिकल द का यूज़ करेंगे। ठीक है, लेकिन जरा ध्यान दीजिए ये कब यूज़ करते थे? जब यहाँ बॉय लगा होता था। ठीक है, अब जरा ध्यान दीजिए यहीं पे हम लोग लिखते थे he is the best boy in this classroom या इन हिज, या हम कहते हैं हिज बेस्ट, बेस्ट एफर्ट। अब ये एफर्ट क्या है? ये नाउन का काम करता है। ये बेस्ट क्या है? अब भी ये सुपरलेटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव है। और इसके पहले ये देखिए ये क्या है? ये पॉसेसिव एडजेक्टिव है। ये क्या है? तो ये पॉसेसिव एडजेक्टिव जो हम लोगों ने प्रोनाउन के टेबल में पढ़ा था, याद कीजिए। अब ये क्या है? ये था पॉसेसिव एडजेक्टिव। ठीक है, अब देखिए ये बेस्ट क्या है? सुपरलेटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव है। तो इसके पहले आर्टिकल द लगना चाहिए था, लेकिन इस केस में यहाँ पे आर्टिकल द का यूज़ नहीं किया जाता है। बात समझ में आ रही है? और इन द सेम ऐसे ही आप देखिएगा कि ऑफ लग जाए, ऑफ के बाद या आप ऑफ को छोड़िए एक और ले लें हम लोग पॉसेसिव केस, या तो आप ऐसे यूज़ कर लीजिए या ऐसे यूज़ कर लीजिए, one's best effort, one's best effort. ठीक है, फिर देखिए यहाँ भी क्या हो रहा है, यहाँ भी आर्टिकल द का यूज़ नहीं हो रहा है। तो इसको हम लोग जब आर्टिकल में पढ़ते हैं तो इसी को हम लोग कहते हैं ओमिशन ऑफ आर्टिकल। क्या कहते हैं? इसी को हम लोग कहते हैं ओमिशन ऑफ आर्टिकल। ठीक है, या मिसयूज ऑफ आर्टिकल, ठीक है, या no use of article. Clear है, बात समझ में आ रही है। इन द सेम वे हम लोगों को preposition में भी ऐसा कुछ देखने को मिलता है। और preposition के केस को क्लियर करने के लिए ही हमने अभी बेस्ट का यूज़ किया था, आर्टिकल का रेफरेंस लिया था आपके सामने।
अब preposition में ऐसा क्या कॉन्सेप्ट होता है भाई जहाँ पे हम लोग आर्टिकल, सॉरी, जहाँ पे हम लोग preposition का यूज़ नहीं करते, ऐसा कौन सा केस है? अब हम आपको दिखाना समझाना चाह रहे हैं। देखिए, आपने बचपन से पढ़ा है, बचपन से आपका जाना पहचाना एक वर्ड है, ये देखिए डेस्पाइट, ठीक है, और इसी का सेम मीनिंग देता है ये इंस्पाइट, ठीक है। अब जरा देखिए, इंस्पाइट का जब हम लोग यूज़ करते हैं, हम लोग यहाँ जब इंस्पाइट का यूज़ करते हैं तो इंस्पाइट के साथ हम लोग क्या यूज़ करते हैं? ऑफ का यूज़ करते हैं। इंस्पाइट के साथ क्या यूज़ करते हैं? ऑफ का यूज़ करते हैं। इसके साथ यदि ऑफ नहीं लगाएंगे तो गलती होती है, तो ग्रामर में एरर क्रिएट होता है। बात समझ में आ रही है। लेकिन डिस्पाइट के साथ आप देखिएगा आपके एग्जाम में यहाँ पे ऑफ लगा हुआ दिखाई पड़े तो इसको तुरंत यहाँ से रिमूव करने की ज़रूरत होती है, ठीक है। लेकिन आपके SSC एग्जाम में जब भी कभी ये पूछा जाता है, हालांकि और भी बहुत सारे एग्जाम्स में इसको पूछा जाता है, और सबसे ज़्यादा पॉपुलर यही है मिसयूज़ का एग्जाम्पल। सबसे ज़्यादा मिसयूज ऑफ preposition कहिए, ओमिशन ऑफ preposition कहिए, no preposition कहिए, उसका ये द बेस्ट और द मोस्ट पॉपुलर एग्जाम्पल है, जिसका यूज़ आपके सभी एग्जाम्स में किया जाता है, न सिर्फ SSC बोर्ड के द्वारा बल्कि आईबीपीएस बोर्ड के द्वारा और भी बहुत सारे बोर्ड हैं, एनडीए है, सीडीएस है, सब सारे एग्जाम में ये देखने को मिलता है। आप देखिएगा सबसे ज़्यादा पॉपुलर ये एग्जाम्पल है। डिस्पाइट के साथ हमेशा ऑफ लगाकर आपको दिया जाता है, और जैसे ही ये दो सेक्शन में देखने को मिलेगा, डिस्पाइट के साथ ऑफ लगा हुआ दो सेक्शन में मिलेगा, पहला सेंटेंस इंप्रूवमेंट का सेक्शन और दूसरा कॉमन एरर वाला सेक्शन, ठीक है। तो जैसे ही डिस्पाइट के साथ ऑफ आपको दिखाई पड़े, क्या करना है, डिस्पाइट के साथ जो ऑफ लगा इस ऑफ को रिमूव कर देना होता है। एरर वाला पार्ट बताना हो तो इस वाले पार्ट में एरर है, ठीक है। ऐसा क्यों होता है ये भी हम आपको सिखाते चले। देखिए ये डिस्पाइट है, डिस्पाइट का मीनिंग ही होता है इन स्पाइट ऑफ। इसको थोड़ा क्लियर करें हम। देखिए ये जो डिस्पाइट है, डिस्पाइट का मीनिंग ही होता है, डिस्पाइट का मीनिंग क्या होता है, in spite of, in spite of. ध्यान से देखिएगा इसको, ध्यान से देखिएगा, पूरे कंसंट्रेशन के साथ इनको सीखने समझने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि ये जब भी कभी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं तो यदि आप इसको एक बार ठीक से जान लेते हैं, समझ लेते हैं, तो इनसे पूछे जाने वाले क्वेश्चन में कभी भी आपसे कोई भी गलती नहीं होती है। मतलब preposition का ये वो सेक्शन है जिसको हम लोग एक बार सीख लें तो हर बार हमारा क्वेश्चन करेक्ट होगा, हर बार हम करेक्ट आंसर करके आएंगे, ठीक है। और ये बहुत ज़्यादा नहीं है, इनके थोड़े से लिमिटेड एरिया है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा वर्ड ऐसे हैं नहीं, थोड़े बहुत वर्ड हैं, ठीक है। आप उनको याद कर लीजिए, उसमें भी हम आपको छांट के बता देंगे कि वो कौन-कौन से हैं जो बार-बार आपके एग्जाम में फ्रिक्वेंटली रिपीट होते रहते हैं। आप उतना भी सीख लेंगे तो आपका काम हो जाएगा, ठीक है। देखिए तो डिस्पाइट का मीनिंग क्या होता है, डिस्पाइट का मीनिंग ही होता है इन स्पाइट ऑफ।
अब जरा आप यहाँ पे ध्यान दीजिए, यदि हम यहाँ पे डेस्पाइट के साथ ऑफ लगा दें, यदि हम यहाँ पे डेस्पाइट के साथ ऑफ का यूज़ कर लें, यदि हम यहाँ पे डेस्पाइट के साथ ऑफ का यूज़ कर लें, हम यहाँ पे ऑफ का यूज़ कर लिए, तो इसका मीनिंग क्या होगा? इसका मीनिंग होगा आप यहाँ भी ऑफ का यूज़ कर लिए। अब जरा ध्यान से देखिए, यहाँ पे ये ऑफ रिपीट हो गया कि नहीं हो गया? बात समझ में आ रही है? और इस सेकंड वाले ऑफ की यहाँ कोई ज़रूरत नहीं थी, तो जैसे ये सुपरफ्लुअस हो गया, अननेसेसरी हो गया, अनवांटेड हो गया, वैसे ही यहाँ भी ये भी अनवांटेड है। बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके से हम लोग इसको पढ़ते हैं no preposition में या मिसयूज ऑफ preposition में, ठीक है। अब इनके अलावा देखिए ऐसे कुछ वर्ड हैं, वर्ड का कुछ ऐसा लिस्ट है जो हम आपको दिखाना चाहते हैं। आप देखिए यहाँ पे ये ऐसे बहुत सारे वर्ड हैं जिनका यूज़ आपके SSC एग्ज़ाम में फ्रिक्वेंटली देखने को मिलता है। हालांकि हम अभी इसमें मार्क करके बताएंगे कि वो कौन-कौन से हैं जो मैक्सिमम टाइम फ्रिक्वेंटली रिपीट होते रहते हैं, ठीक है। अब जरा देखिए, हम आपको नोटिस करके बताते चले, यहाँ पे मार्क करते चले। ये देखिए अब्रॉड मिलेगा, डिस्कस, रीच, रिक्वेस्ट, ऑर्डर बहुत जम के देखने को मिलेगा आपको, ठीक है। कॉम्प्राइज ये भी आपको देखने को मिलेगा। होम मिलेगा आपको, होम या अब्रॉड, ये दोनों एक ही तरीके के वर्ड हैं, ठीक है। रिजेंबल ये खूब पूछा जाता है आपके एग्जाम में, ठीक है। इन्वेड भी मिलेगा, इन्वेड या इन्वेड के साथ अटैक, इन दोनों का मीनिंग सेम है, दोनों का कॉन्सेप्ट भी सेम है। और जो मीनिंग है रीच का, जो मीनिंग है रिक्वेस्ट का, जो वहाँ पे सेंस है, जो रीच का मीनिंग होता है वही मीनिंग होता है एक्सेस का, ठीक है। एम्फेसाइज खूब पूछा जाएगा, इंसिस्ट ऐसा खूब पूछा जाएगा, इन्वेस्टिगेट बहुत बार पूछा जाता है, बार बार पूछा जाता है। और देखिए जो मीनिंग है एम्फेसाइज का वही मीनिंग है स्ट्रेस का, वही मीनिंग होता है इंसिस्ट का, बट इंसिस्ट के साथ हम लोग ऑन का यूज़ करते हैं, ठीक है। बाकी सब आप छोड़ देंगे तो भी आपका काम चलेगा। ऐसा ही एक और वर्ड आपको देखने को मिलता है साइन, SIGN। अब इनका कॉन्सेप्ट क्या है ये भी हम आपको बताते हैं, पहले इनका थोड़ा सा लिस्ट हम आपको दिखाते चले। देखिए यहाँ पे साइन भी लिखा हुआ है, अफेक्ट, इफेक्ट भी होगा कहीं। ये देखिए अवेट बहुत बार बार पूछा जाता है, इंटर बार बार पूछा जाएगा, ठीक है। तो ये ऐसे कुछ वर्ड हैं जो फ्रिक्वेंटली रिपीट होते हुए नजर आते हैं, ठीक है। इसी प्रकार से आप देखेंगे रिटर्न, रिटर्न आपको देखने को मिलेगा, रिटर्न होगा, रिटॉर्ट होगा, रिवर्ट होगा, ये आपको देखने को मिलेंगे। तो रिटर्न बहुत बार आपको देखने को मिलेगा, रिवर्ट भी आपको बार बार देखने को मिलेगा, ठीक है। अब देखिए इनका कॉन्सेप्ट क्या है और इसके माध्यम से हम आपको क्या समझाना चाहते हैं। ये कुछ ऐसे वर्ड हैं जिसको हमने मार्क किया हुआ है, आप इनको ज़रूर से याद रखने का प्रयास कीजिएगा। इनका यूज़ कैसे होता है और कैसे आपसे इसमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप इसमें कहाँ पे कैसे गलती कर बैठते हैं। इन दोनों ही लिस्ट का, ये जो पहला पेज का लिस्ट है और ये जो सेकंड पेज का लिस्ट है, इन दोनों ही पेज में आपको जितने ही वर्ड आपको दिखाई दे रहे हैं, जितने भी वर्ड आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं दोनों ही पेजेस में, इन दोनों का एक ही कॉन्सेप्ट है। क्या कॉन्सेप्ट है भाई? कॉन्सेप्ट सिंपल सा ये है कि इनमें से किसी का यूज़ यदि वर्ब के फॉर्म में किया जाए, कौन से फॉर्म में किया जाए, in the form of verb किया जाए, तो इसके साथ कोई प्रेपोजिशन हम लोग यूज़ नहीं कर सकते। इनके साथ हम लोग कोई भी प्रेपोजिशन यूज़ नहीं करेंगे। लेकिन इनमें से किसी का यूज यदि in the form of noun किया जाए, in the form of noun किया जाए, नाउन के रूप में यदि इनका प्रयोग किया जाए तो इनके साथ सूटेबल प्रेपोजिशन यूज़ किया जाएगा। जो भी इनके साथ सूटेबल प्रेपोजिशन होगा वो यूज़ किया जाएगा। अब आप में से बहुत सारे बच्चों के साथ यहाँ पे समस्या आएगी, सर हम कैसे पहचानें कि कब इस वर्ड का use in the form of noun होता है, कब इस वर्ड का use in the form of verb होता है। हम लोग कैसे पहचानें? हमारी इंग्लिश वीक है या हमारी इंग्लिश ठीक ठाक भी है, तो हम में से ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट हैं जो इन वर्ड को, इन दिए गए वर्ड्स को वर्ब और नाउन के फॉर्म में नहीं पहचान पाते। ठीक है, ये होम का कॉन्सेप्ट थोड़ा सा अलग है। होम और अब्रॉड का कॉन्सेप्ट इनका और इनका, इन दोनों एरो वाले का कॉन्सेप्ट थोड़ा सा अलग है। ठीक है, अब देखिए इसका एक बड़ा सुंदर सा एग्जाम्पल हम आपको दिखाते हैं जो आपके एग्जाम में बार बार रिपीट होता हुआ नजर आता है। कैसे? तो एक साधारण सा एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग। किसका? हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं ऑर्डर का। किसका एग्जाम्पल लेते हैं? तो हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं ऑर्डर का। ठीक है, किसका एग्जाम्पल लेते हैं हम? हम एग्जाम्पल लेते हैं ऑर्डर का। ये देखिए ऑर्डर, ऑर्डर का यूज नाउन के फॉर्म में भी होता है और वर्ब के फॉर्म में भी होता है। तो यदि नाउन के फॉर्म में यूज किया जाएगा तो इसके साथ कोई भी सुटेबल अप्रोप्रिएट वर्ब का preposition का यूज हम लोग करेंगे। ठीक है, लेकिन ऑर्डर का यूज यदि in the form of verb होगा तो हम लोग इसके साथ कोई भी preposition यूज नहीं करेंगे। आइए इस बात को समझने के लिए इसका एग्जाम्पल लेते हैं और एग्जाम्पल के माध्यम से हम आपको सिखाने समझाने का प्रयास करते हैं कि दिए गए सेंटेंस में हम लोग कैसे पहचानेंगे कि कब ये वर्ब हो जाता है और कब ये नाउन हो जाता है। तो सबसे पहले कि वर्ब के फॉर्म कितने होते हैं, तो वर्ब के पांच फॉर्म होते हैं, first form, second form, third form, fourth form और फिफ्थ फॉर्म। फोर्थ फॉर्म में आईएनजी लगा होता है, फिफ्थ फॉर्म में एसीएस लगा होता है, ठीक है। सेकंड थर्ड फॉर्म में जनरली ईडी लगा हुआ होता है, ठीक है। चलिए अब आते हैं यहाँ से, I I ordered for for two cups of tea, ठीक है। दूसरा एक एग्जाम्पल लेते हैं, I placed I placed an order I placed an order for for two for two cups of tea. आप जरा ध्यान से देखिए इन दोनों ही सेंटेंसेस में क्या डिफरेंस है, क्या असमानता है, क्या समानता है। आइए इस पे हम लोग चर्चा करें। सबसे पहले देखिए इन दोनों ही सेंटेंसेस में हम लोगों को देखने को मिल रहा है यहाँ पे ऑर्डर देखने को मिला, ठीक है। अब ऑर्डर के पहले देखिए ये क्या लगा हुआ है, आर्टिकल लगा हुआ है। तो कोई भी आर्टिकल हो, आर्टिकल अगर कहीं भी आता है तो आर्टिकल के बाद नाउन को आना ही पड़ता है, ठीक है। ये वही बात है जैसे आपने गाना सुना था, आना ही पड़ा सजना, जालिम है दिल की लगी, ठीक है। तो कोई भी आर्टिकल हो, एडजेक्टिव हो, डिटरमाइनर हो, ठीक है, मॉडिफायर हो, उसके बाद कहीं ना कहीं नाउन को आना ही पड़ेगा। उनके तुरंत बाद भी नाउन आ सकता है, उनके कुछ शब्दों के बाद भी नाउन आ सकता है, लेकिन अगर मॉडिफायर है, डिटरमाइनर है, एडजेक्टिव है, आर्टिकल है तो नाउन को आना ही पड़ेगा, ठीक है। बात समझ में आ रही है। अब जरा ध्यान दीजिए, ये जो वर्ड है ऑर्डर, ऑर्डर के पहले ये क्या दिखाई दे रहा है आपको, मॉडिफायर, डिटरमाइनर दिखाई दे रहा है, आर्टिकल दिखाई दे रहा है। मतलब ये कि ये किसका काम कर रहा है, ये काम कर रहा है नाउन का, ठीक है। ऊपर वाले में देखिए ये आई क्या है, सब्जेक्ट है, आई क्या है, सब्जेक्ट है। नीचे वाले में भी आई क्या है, सब्जेक्ट है, ठीक है। ये क्या था, ये था हमारा वर्ब, ठीक है। अब देखिए ये सब्जेक्ट है और ये preposition है, ठीक है। इधर दूसरा पार्ट शुरू हो रहा है, ये जो ऑर्डर है इसमें देखिए क्या लगा हुआ है, तो लगा हुआ है ईडी, और वर्ब के सेकंड फॉर्म या थर्ड फॉर्म में क्या लगा होता है, तो लगा होता है जनरली ईडी, ठीक है। दूसरा बात भी आप समझिए, for two cups of tea, ये देखिए ये पूरा का पूरा पार्ट क्या है, ये क्लोज है, ठीक है, दो कप चाय का या दो कप चाय के लिए, ठीक है, आप इसको जैसे समझ लीजिए। तो ये है सब्जेक्ट और ये पूरा का पूरा क्लॉज है। अब दोनों के बीच में कहीं ना कहीं वर्ब तो आना चाहिए, केवल नाउन ही रहेगा, केवल नाउन ही नाउन सेंटेंस में भर दिया जाए तो सेंटेंस कभी भी मीनिंगफुल नहीं हो सकता। तो इधर भी देखिए प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन के बाद ये देखिए टू कप्स क्या हो गया, नाउन हो गया, टू क्या है, एडजेक्टिव है, कप क्या है, नाउन है। ये देखिए प्रेपोजिशन के पहले भी नाउन, प्रेपोजिशन के बाद भी नाउन, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो इधर वाले पार्ट में केवल नाउन भरे हैं, ये आई क्या है, प्रोनाउन है, तो कहीं ना कहीं वर्ब तो होना चाहिए। ये किसका काम कर रहा है, तो ये काम कर रहा है वर्ब का। किसका काम कर रहा है, ये काम कर रहा है यहाँ पे वर्ब का। अब जरा ध्यान दीजिए, यहाँ पे हम लोग देख पा रहे हैं कि ऑर्डर का यूज इन दोनों ही सेंटेंसेस में किया गया है, बट ऊपर वाले में ऑर्डर रोल प्ले कर रहा है वर्ब का। वर्ब का जब ये काम करेगा तो इसके साथ यहाँ कोई भी प्रेपोजिशन हम लोग यूज नहीं कर सकते, ना तो ऑर्डर टू, ना ऑर्डर फॉर, ना ऑर्डर इन वगैरह वगैरह, कोई प्रेपोजिशन यूज नहीं होगा। लेकिन ऑर्डर का यूज जब हम लोग नाउन के फॉर्म में करते हैं तो इसके साथ हम लोग यूज करते हैं फॉर का। ये पार्ट करेक्ट है और ये पार्ट इनकरेक्ट है। बात समझ में आ रही है। ऐसे और भी कई क्वेश्चन आपको आगे चल के क्वेश्चन में मिलेंगे, वहां पर भी हम लोग इसको समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है। चलिए, तो यहाँ से इस तरीके से आप पहचान सकते हैं जितने भी वर्ड हमने आपको दो लिस्ट में दिखाए, उन लिस्ट में जितने भी वर्ड हमने आपको मार्क किए थे वो बार-बार फ्रिक्वेंटली आपके एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं, ठीक है। तो इनको आप याद रखने का प्रयास कीजिएगा। एक और कॉन्सेप्ट हम आपको समझाना चाहते थे जिसके बारे में हमने आपको बताया कि होम या एब्रॉड, ये देखिए ये होम या एब्रॉड, ठीक है। इसके बारे में हमने थोड़ी देर पहले आपको बताया कि इनका कॉन्सेप्ट थोड़ा सा अलग है। क्या इनका कॉन्सेप्ट अलग है, कैसे इनका कॉन्सेप्ट थोड़ा सा अलग है, आइए इसको भी हम लोग यहाँ पे सीखने समझने का प्रयास करते हैं। इनका कॉन्सेप्ट कुछ इस तरीके से अलग है कि यदि होम या एब्रॉड है, होम या एब्रॉड, उसके पहले यदि कम लिखा गया हो, क्या लिखा गया हो, उसके पहले यदि कम लिखा हुआ आपको दिखाई पड़े, क्या दिखाई पड़े, इसके पहले यदि आपको यहाँ पे कम लिखा हुआ दिखाई पड़े, ठीक है, गो लिखा हुआ दिखाई पड़े, गेट लिखा हुआ दिखाई पड़े, रीच लिखा हुआ दिखाई पड़े, अराइव लिखा हुआ दिखाई पड़े, मतलब सीधा बात आप ऐसा समझिए कि होम या एब्रॉड के पहले यदि कोई आने या जाने से संबंधित वर्ड आपको दिखाई पड़े तो इनके और होम या एब्रॉड के बीच में इनके ऐसे जो भी आपको यहाँ पे वर्ड दिखाई पड़ेंगे इनके और इनके बाद ये जो हम लोग होम या एब्रॉड का यूज़ करेंगे, होम या एब्रॉड का यूज़ करेंगे, इन दोनों के बीच में यहाँ पे कोई भी preposition हम लोग यूज़ नहीं कर सकते। ध्यान दीजिए, यहाँ पे यदि हम लोग चाहें कि किसी preposition का यूज़ कर लें तो यहाँ पे हम किसी preposition का यूज़ नहीं कर सकते। ठीक है, यहाँ पे हम किसी preposition का यूज़ नहीं कर सकते। फिर भी यदि हम यहाँ पे preposition का यूज़ करना चाहें तो ये इनकरेक्ट होगा। ये कैसा होगा? इनकरेक्ट होगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है। जैसे कि एग्जांपल लेते हैं, ही इज गोइंग टू, ठीक है, अब देखिए इसमें क्या गलत है, तो ये गो आना जाना से संबंधित वर्ड हो गया। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे लगा हुआ है preposition टू, तो हम क्या करेंगे, हम इस preposition टू को यहाँ से रिमूव कर देंगे। मेरा आंसर क्या होगा, he is going home, he is going home. बात समझ में आ रही है। तो ये होम और एब्रॉड का केस थोड़ा सा अलग था। इनको छोड़ के बाकी जितने भी लिस्ट में वर्ड थे उन सबों का यूज दो प्रकार से होता है, in the form of noun, in the form of verb. तो वर्ब के रूप में जब इनका हम लोग प्रयोग करते हैं तो इनके साथ हम लोग किसी भी preposition का यूज नहीं करेंगे। यही है हमारा मिसयूज ऑफ preposition का सेक्शन। किंतु उन लिस्ट में दिए गए किसी भी वर्ड का यूज यदि हम लोग नाउन के फॉर्म में करेंगे तो उसके साथ अप्रोप्रिएट preposition का यूज करेंगे। ठीक है, तब वो करेक्ट होगा, नहीं करेंगे तब वो इनकरेक्ट होगा। बात समझ में आ गई। चलिए तो अब यहाँ से आगे चलते हैं और इन no preposition के कॉन्सेप्ट पर बेस्ड अब हम लोग कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं। देखिए यहाँ से हम लोग देखना शुरू करते हैं और यहाँ पे भी क्वेश्चन में भी हम आपको बताने का प्रयास करेंगे कि देखिए इसका यूज यहाँ पे वर्ब के फॉर्म में हुआ है या नाउन के फॉर्म में हुआ है। ठीक है, आइए अब इनको हम लोग फटाफट यहाँ से सॉल्व करते चले। तो यहाँ से हम लोग देखना शुरू करते हैं। यहाँ देखिए ये एम्फेसाइजेस, ठीक है, सबसे पहले इसका टीचर, ये हमारा सब्जेक्ट, ये क्या है हमारा सब्जेक्ट है। अब सब्जेक्ट कैसा है, सिंगुलर, तो उसके लिए वर्ब कैसा आएगा, सिंगुलर। तो देखिए वर्ब में एस लगा के उसको क्या बनाते हैं, सिंगुलर बनाते हैं। देखिए यहाँ एम्फेसाइज में एस ई एस लगा दिया गया, ये बना हुआ है वर्ब। ठीक है, तो अब ये किसका काम कर रहा है, ये काम कर रहा है वर्ब का। तो जब ये वर्ब का काम करता है, वर्ब का रोल प्ले करता है, तो इसके साथ preposition का यूज नहीं करते हैं। तो यहाँ पे ऑन को हम लोग क्या करेंगे, सिंपली रिमूव कर देंगे, हमारा आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, my friend's father frequently goes to abroad. ये देखिए गो, गो क्या है यहाँ पे, सब्जेक्ट कौन है? फादर है। इसका वर्ब हो गया गोज, ये भी सिंगुलर और ये भी सिंगुलर, सब्जेक्ट सिंगुलर तो वर्ब भी सिंगुलर। और ये देखिए फिर से आ गया अब्रॉड, तो अब्रॉड के पहले आने या जाने से संबंधित कोई भी वर्ड लिखा हुआ हो उसके और होम या अब्रॉड के बीच में किसी प्रेपोजिशन का यूज नहीं करना है। नेक्स्ट कंसीडर के साथ देखिए, कंसीडर का यूज यदि हम लोग वर्ब के फॉर्म में करते हैं तो उसके साथ आपके एग्जाम में देखने को मिलता है एज, लाइक, अबाउट। कंसीडर के साथ मोस्ट फ्रिक्वेंटली आपको देखने को क्या मिलेगा? एज, लाइक, अबाउट, इन्हीं तीनों प्रेपोजिशन का यूज देखने को मिलता है। तो आप याद रखिए इनके साथ हम लोग एज, लाइक, अबाउट का यूज नहीं करेंगे, ठीक है। ये देखिए आंसर, आंसर का यूज यदि in the form of verb किया जाए, in the form of verb किया जाए तो इसके साथ हम लोग किसी प्रेपोजिशन का यूज नहीं करेंगे। लेकिन यदि इनका यूज नाउन के फॉर्म में किया जाए तो आंसर के साथ हम लोग preposition टू का यूज करते हैं। किसका? टी ओ टू का यूज करते हैं, टी डबल ओ मत समझ लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। All the girls return back, ये देखिए रिटर्न के साथ बैक का यूज नहीं करते भाई, क्योंकि जो मीनिंग होता है रिटर्न का वही मीनिंग होता है रिवर्ट का, वही मीनिंग होता है रिटॉर्ट का, ठीक है। और इन सबों का मतलब होता है वापस लौटना, तो इसके साथ बैक का यूज नहीं करते, ठीक है। जैसे इसके पहले हम लोगों ने इंग्लिश में पढ़ा था कि डबल नेगेटिव वाला एरर क्रिएट होता है, एक ही सेंटेंस में दो नेगेटिव वर्ड का यूज नहीं किया जाता है, और फिर भी यदि आपको कहीं पे किया हुआ दिखाई पड़े तो वो ग्रामेटिकल एरर बनता है, ठीक है। तो ऐसा यूज हम लोग नहीं करते, इसलिए रिटर्न के साथ, रिवॉर्ड के साथ हम लोग बैक का यूज नहीं करते। नेक्स्ट फिर देखिए यहाँ पे कंसीडर, कंसीडर के बाद देखिए यहाँ पे क्या लगा हुआ है, तो यहाँ एज लगा हुआ है, इसको क्या करें, रिमूव कर देंगे, ठीक है। अब देख लीजिए आपको फिर कंफ्यूजन हो सकता है कि ये एज यहाँ पे क्यों रखा जाए, क्यों नहीं रखा जाए। तो सबसे पहले इसको कंफर्म करने के लिए आप कंसीडर पे आ जाइए। कंसीडर का सब्जेक्ट क्या है, रोहन है। ये इट क्या है, प्रोनाउन है, तो उधर नाउन है इधर प्रोनाउन है, बीच में जो वर्ड आएगा वो क्या होगा, वर्ब होगा, ठीक है। क्योंकि सारा का सारा नाउन या प्रोनाउन एक साथ हम लोग यूज नहीं कर सकते, बीच में उनको कनेक्ट करने के लिए, सेंटेंस बनाने के लिए, क्लॉज बनाने के लिए हम, हमें वर्ब की ज़रूरत होती है, ठीक है। चलिए तो अब यहाँ से आगे चलते हैं नेक्स्ट पेज में। यहाँ पे आइए, यहाँ पे भी हम लोग देखें, देखें यहाँ पे ये एडजेसेंट के साथ लगा हुआ है टू, आप इसको याद कर लीजिए। एडजेसेंट के साथ हम लोग क्या यूज़ करते हैं, टू का यूज़ करते हैं। Adjacent to, adjacent to, adjacent to, संलग्न। एडजेसेंट टू का मतलब क्या होता है, लगा हुआ होना, सटा हुआ होना, ठीक है, इसको याद रखिएगा, ये fix preposition है। और फिर देखिए ये कॉम्प्राइज, कॉम्प्राइज के साथ किसी प्रेपोजिशन का यूज़ नहीं होता है। इस सेंटेंस में देखिए किसी preposition का यूज़ नहीं किया गया, ठीक है। तो ये सेंटेंस करेक्ट है, इसका आंसर बनेगा no error, option number D. Next अगले क्वेश्चन में चलते हैं। He has, sorry, he has always considered himself for, ये देखिए कंसीडर क्या है, वर्ब है, हिमसेल्फ फॉर, कंसीडर के बाद देखिए ये रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन आ गया, क्या आ गया, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन आ गया।
तो he has always considered himself for a bowler. For की कोई ज़रूरत नहीं है, हम लोग क्या यूज़ करेंगे, अ बॉलर। वो अपने आप को हमेशा एक बॉलर मानता रहा है, ठीक है। इसके आगे फिर हमें कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं। If they are going on Tuesday next, ये देखिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें कैसे कैसे आपको फंसाया जाता है, कैसे आपको ट्रैप किया जाता है, ये जरा सीखिए। देखिए ये जो ट्यूसडे है ये टाइम इंडिकेटिंग वर्ड है, तो ट्यूसडे हो, मंडे हो या किसी मंथ का किसी ईयर का नाम लिखा जाए, ठीक है। तो जरा ध्यान दीजिए, जैसे हम यहाँ पे लिखते हैं मंडे, हमने क्या लिखा यहाँ पे, हमने लिखा मंडे। केवल मंडे लिखेंगे तो यहाँ ऑन लगेगा, तब ये करेक्ट होगा, ठीक है। लेकिन हम यदि यहाँ पे लिखें ऑन नेक्स्ट मंडे, हम यहाँ पे लिखें ऑन नेक्स्ट मंडे, क्या लिख दें हम यहाँ पे, हम यदि यहाँ पे लिखें ऑन नेक्स्ट मंडे तो ये गलत होगा। ऑन, ऑन नेक्स्ट मंडे, तो चूंकि हमारा ये हैबिट बन चुका होता है कि मंडे या किसी भी डे के नाम के पहले क्या लगाना है, तो हमें ऑन लगाना है, ठीक है। तो इस तरीके से यदि हम लिखेंगे तो ये ग्रामेटिकली इनकरेक्ट होगा। इसको यदि करेक्ट करके लिखना है तो इस नेक्स्ट को यहाँ से हटाएंगे और नेक्स्ट को यहाँ लाके लगा देंगे। अब ये फॉर्मेट करेक्ट होगा। बात समझ में आई, क्लियर है? चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं। इसी कॉन्सेप्ट का यूज़ करके देखिए यहाँ पे आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया गया। अब देखिए ये ट्यूसडे, ट्यूसडे के पहले ऑन लगा हुआ है, नेक्स्ट आ गया ट्यूसडे के बाद, तो ये पार्ट कैसा हो गया, करेक्ट हो गया। अर्थात इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा, इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा no error, option number D. क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर डी बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन में। ये देखिए सेक्रेटेरिएट कॉम्प्राइजेज ऑफ, कॉम्प्राइज के साथ ऑफ का यूज नहीं करते हैं, ठीक है। एक्टिव वॉइस में देखिए कॉम्प्राइज के साथ कभी ऑफ का यूज करेक्ट आपको देखने को मिलेगा, कभी इनकरेक्ट देखने को मिलेगा। सेंटेंस यदि एक्टिव वॉइस में हो, सेंटेंस यदि एक्टिव वॉइस में हो, अब आप कैसे पहचानेंगे कब एक्टिव में है कब पैसिव में है? भाई पहचानना बड़ा आसान है। यदि इज एम आर के साथ, देखिए सबसे पहले पैसिव का मतलब क्या होता है, वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो ये सबसे पहले थर्ड फॉर्म में होना चाहिए। तो कॉम्प्राइज में यदि ईडी लगा हुआ होगा तो आप उसके पहले चेक कर लीजिएगा, उसके पहले इज एम आर लगा हुआ है कि नहीं, इज एम आर के साथ बिंग लगा हुआ है कि नहीं, ठीक है, या हैज़ हैव के साथ बिन लगा हुआ है कि नहीं, ठीक है। इस तरीके का यदि आपको देखने को मिलेगा, अर्थात वही बात जो हमने आपको पैसिव में बताया था, is am are was were, ठीक है, या बी बिन बिंग के साथ यदि आपको ये थर्ड फॉर्म में दिखाई दे कॉम्प्राइजेज, तो आप समझ जाइएगा कि ये सेंटेंस दिया गया है पैसिव में और ये जो वर्ब है ये है पैसिव में, ठीक है। तो जैसे ही ये पैसिव में होगा, पैसिव में आपको कॉम्प्राइज दिखाई दे तो उस केस में ऑफ करेक्ट माना जाएगा। और यदि इज एम आर के साथ कॉम्प्राइज में ईडी लगा हुआ दिखाई न पड़े, वॉज वर के साथ कॉम्प्राइज में ईडी आपको दिखाई न पड़े, बी बिंग और बिंग के साथ कॉम्प्राइज में ईडी आपको दिखाई नहीं पड़े तो आप कॉम्प्राइज के साथ कभी भी ऑफ का यूज़ मत कीजिएगा। ठीक है, बात समझ में आई। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। ये देखिए डिस्क्राइब के साथ हम लोगों ने बचपन से आदत बना रखा है, हम लोगों का एक कॉमन हैबिट डेवलप कर गया है। डिस्क्राइब के साथ अबाउट तो लगाना ही है और डिस्क्राइब के साथ कभी भी अबाउट का यूज़ नहीं होता है। ठीक है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। कहाँ कहाँ, तो अभी टीयर वन टीयर टू के एग्जाम के टाइम, और फिर जब आप डिस्क्रिप्टिव लिखेंगे वहाँ पे भी आप इन चीज़ों का ध्यान रखिएगा। ऐसे लिखना हो आपको या लेटर लिखना हो आपको, आप इसका यूज़ नहीं करेंगे। ठीक है, कभी-कभी प्रेसिस भी आपके एग्जाम में आता है तो प्रेसिस में भी आप डिस्क्राइब के साथ अबाउट का यूज़ नहीं करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट आगे देखिए ये रिक्वेस्ट, यहाँ देखिए ये वुड क्या है, मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब। तो मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब के बाद क्या आता है, मेन वर्ब। तो ये रिक्वेस्ट क्या हो गया, वर्ब हो गया। और रिक्वेस्ट जैसे ही वर्ब का रोल प्ले किया इसके साथ टू का यूज़ हम लोग नहीं करेंगे। क्लियर है, बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे देखिए, the producer asked from him what I was doing in the cabin. अब यहाँ पे देखिए आस्क के साथ फ्रॉम का यूज़ नहीं करेंगे। ये कहाँ पढ़े थे हम लोग, तो इसको हम लोगों ने पढ़ा था नरेशन में। कहाँ पे इसको हम लोगों ने पढ़ा था, तो हम लोगों ने इसको पढ़ा था नरेशन में। ठीक है, बात समझ में आ रही है। ठीक है, अब मज़ा आ रहा होगा धीरे धीरे, तो मज़ा लेते रहिए, इंग्लिश को सीखते रहिए, क्वेश्चन को बनाते रहिए। चलिए चलते हैं आगे। ये नरेशन का था। ये देखिए डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव पैटर्न का ये डबल इन्वर्टेड कॉमा वाला सेंटेंस था, अर्थात ये जो रिपोर्टेड स्पीच था ये डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वाला था। ये पास्ट में है इसलिए यहाँ पे ये पास्ट का यूज़ किया गया। तो जब इसका हम लोग इंटरोगेटिव वाले का जब डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाते हैं तो बीच में ना तो दैट का यूज़ करते हैं, ना इफ़ का यूज़ करते हैं, ना वेदर का यूज़ करते हैं, ना टू का यूज़ करते हैं, ना फॉर का यूज़ करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए बीच में किसी भी वर्ड का यूज़ नहीं किया गया है। और तब ऐसे सिचुएशन में रिपोर्टिंग वर्ब से को हम लोग आस्क में कन्वर्ट करते थे और आस्क के साथ यहाँ पे किसी भी प्रेपोजिशन का यूज़ नहीं होता है, सिंपली इसके साथ हम लोग ऑब्जेक्ट का यूज़ करते हैं। बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं। यहाँ देखिए फिर वही बात है, टोल्ड के साथ यहाँ क्या लगा हुआ है, टू लगा हुआ है। ये फिर नरेशन से लिया गया कॉन्सेप्ट है, तो इस टू को हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से रिमूव कर देंगे। ठीक है, तो ऊपर वाले क्वेश्चन में हमारा आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर ए। नीचे वाले सेकंड वाले क्वेश्चन में आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, फिर देखिए कॉम्प्राइज के साथ यहाँ ऑफ लगा हुआ है, इस ऑफ को क्या कर दें, रिमूव कर दें। डिस्क्राइब के साथ अबाउट को रिमूव कर दें। ये देखिए सी क्या है, सब्जेक्ट है।
हर मदर क्या है, ऑब्जेक्ट है, इधर सब्जेक्ट है, इधर ऑब्जेक्ट है। अब ये रीअश्योर क्या हो गया, ये वर्ब हो गया। वर्ब हो गया तो इसके साथ टू का यूज़ हम लोग नहीं करेंगे। तो अश्योर हो, रीअश्योर हो, इसके साथ हम लोग वर्ब के फॉर्म में किसी प्रेपोजिशन का यूज़ नहीं करते हैं। आगे बढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग अगले क्वेश्चन में चलते हैं। ये देखिए, पिछले क्लास में अर्थात preposition पार्ट वन में हमने आपको fix preposition पढ़ाया था और तब हमने वहाँ पे आपको बताया था कि प्रिवेंट के साथ क्या लगाते हैं, फ्रॉम लगाते हैं, पढ़े थे ऐसे हम लोग, ठीक है। तो प्रिवेंट एक पूरा ईडियम के तरीके से यूज होता है, prevent someone from doing something. आप इसको हमेशा याद रखने का प्रयास कीजिए, prevent someone, someone from doing, from doing something, from doing something. आप इस तरीके से इसको याद रखने का प्रयास कीजिए, आपके क्वेश्चन हर बार करेक्ट बनते रहेंगे, ठीक है। तो आइए इस क्वेश्चन में देखिए, हम लोग यहाँ देखिए ये प्रिवेंट हम लोगों को दिखाई दिया, प्रिवेंट समवन की जगह क्या यूज़ किया गया, अस यूज़ किया गया। प्रिवेंट के साथ फ्रॉम आना चाहिए, आया हुआ है, और फिर इसके साथ आईएनजी आना चाहिए, वर्ब का फोर्थ फॉर्म आना चाहिए, ये आया हुआ है। अब इंटर के साथ इनटू का यूज़ हम लोग नहीं करते, इंटर के साथ हम लोग इनटू का यूज़ नहीं करते, ठीक है। आप सिर्फ इतना याद रखिए, आपको इंटर के साथ इनटू का यूज़ नहीं करना है। लेकिन आप जब कभी भी न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, मैगजीन पढ़ते हैं, तो वहाँ पर कभी-कभी आपको इंटर के साथ इनटू दिखाई पड़ता है। तो आप में से बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं, सर आपने तो बताया था कि कसम खा लो इंटर के साथ इनटू लगाना नहीं है, ठीक है, तो यहाँ कैसे इनटू आ गया सर? मतलब सर पता नहीं आपको इंग्लिश आता भी है कि नहीं, आप सही पढ़ाते हैं कि गलत पढ़ाते हैं, हम लोगों को तो आप ही के ऊपर डाउट है। बहुत सुंदर बात है, डाउट होना चाहिए और आपको इस तरीके से क्वेश्चन क्रिएट करना भी चाहिए, जितना पूछेंगे उतना सीखेंगे। अब इसके लिए हम आपको यहाँ पे सिखाते चलें। देखिए इनका कॉन्सेप्ट क्या है, इनका कॉन्सेप्ट है कि ये जो वर्ड आपको दिखाई पड़ता है इंटर, इंटर के साथ आप इनटू का यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है, कभी नहीं करना है, एक कंडीशन में करना है। कब करना है ये भी सीख लें। इंटर के साथ preposition इनटू का यूज़ हम लोग करेंगे, कब करेंगे? जब किसी पैक्ट की बात होगी, जब किसी अग्रीमेंट की बात होगी, जब किसी पैक्ट की बात होगी, जब किसी एग्रीमेंट की बात होगी, ठीक है। जैसे India and Russia, India and America, ठीक है। इंडिया जैसे किस में शामिल हो गया, तो क्वाड में शामिल हो गया, ठीक है। मान लीजिए इंडिया को नाटो में शामिल कर लिया जाए, इंडिया को किसी और ऑर्गेनाइजेशन में शामिल कर लिया जाए, इंडिया ऑस्ट्रेलिया के बीच कोई डील हो गया, ठीक है, तो दोनों के बीच में क्या हुआ, एक एग्रीमेंट हुआ, एक समझौता हुआ, एक कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ, ठीक है। उस सेंस में इंटर के साथ हम लोग यूज़ करते हैं इनटू।
सिर्फ और सिर्फ इस कंडीशन को एक्सप्रेस करना हो तो ऐसे कंडीशन में हम लोग इंटर के साथ यूज करते हैं इनटू, और ये वाला कंडीशन आपके एग्जाम में दिखाई नहीं पड़ता। आपके एग्जाम में ये वाला अभी तक कभी पूछा नहीं गया है। तो ऐसे बहुत सारे कॉन्सेप्ट हैं जो यूज किए जाते हैं जिनमें preposition का यूज होता है, बट वो आपके SSC में अभी तक कहीं भी दिखाई नहीं पड़ते। तो इसलिए फालतू की चीज़ों को सीखने से हमें कोई फ़ायदा नहीं। हम लोग उतनी ही बात करें, उतनी ही चीज़ों को सीखें जो अपने एग्जाम में बार-बार रिपीट होता रहता है। ठीक है, तो अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं। इसलिए हम लोग आपको सिर्फ उतनी ही बात बताने का प्रयास करते हैं जितने से आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चन इजीली बनते रहे। ठीक है, नेक्स्ट, तो हम लोग चल रहे थे यहाँ पे इंटर के साथ इनटू का यूज हम लोग नहीं करेंगे। यहाँ पे फिर देखिए ये वुड, वुड क्या है, मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है। अब ये मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है, इसके बाद देखिए ये आ रहा है वर्ब, तो ये क्या है, ये हो गया हमारा मेन वर्ब, मतलब यहाँ पे ऑर्डर काम कर रहा है, वर्ब का, वर्ब का काम कर रहा है, तो preposition का यूज नहीं करेंगे। आंसर बन गया सेकंड वाले का ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आगे चलते हैं, ये देखिए रिजेंबल, रिजेंबल का मतलब क्या होता है, सिमिलर टू। रिजेंबल का मतलब क्या होता है, सिमिलर टू। ठीक है, तो रिजेंबल का मतलब क्या होता है, सिमिलर टू, किसी के समान होना। जैसे हमारा आपका चेहरा अपनी मम्मी पापा परिवार के किसी सदस्य के समान होता है, उससे मिलता जुलता होता है। ठीक है, ये बताने के लिए हम लोग फ्रिक्वेंटली स्पोकन में यूज करते हैं, she resembles like her mother, she resembles like her mother. तो या तो लाइक का यूज़ करते हैं या एज का, अबाउट का, ठीक है, या ऑफ का। कभी-कभी ऑफ का यूज़ भी हम लोग कर लेते हैं। तो आप याद रखिए रिजेंबल के साथ किसी भी preposition का यूज़ आपको यहाँ पे नहीं करना है। ठीक है, रिजेंबल के साथ किसी भी preposition का यूज़ नहीं करना है, ये तो आपको याद हो ही गया, इसके साथ इनटू का यूज़ नहीं करना है। अब देखिए अवेट का मतलब ही होता है वेट फॉर। अवेट का मीनिंग क्या होता है, अवेट का मीनिंग ही होता है वेट फॉर। अवेट के साथ फॉर का यूज़ नहीं करते, जबकि वेट के साथ फॉर का यूज़ करना जरूरी है। ठीक, नेक्स्ट यहाँ से आगे चलते हैं, हम लोग कुछ और क्वेश्चन को देखने का प्रयास करते हैं। अब यहाँ पे आइए, यहाँ पे देखिए हम लोग, यहाँ पे देखिए ये कंसिस्ट के साथ ऑफ लिखा हुआ है, कंसिस्ट के साथ ऑफ आता है, सही है, लेकिन कॉम्प्राइज के साथ ऑफ का यूज़ नहीं किया जाता है, क्योंकि कॉम्प्राइज का मीनिंग ही होता है कंसिस्ट ऑफ। ये वही बात है जैसे आज के क्लास के इनिशियल में हमने आपको बताया, बताया था, हमने आपको पढ़ाया था, क्या बताया था भाई, डिस्पाइट का मीनिंग ही होता है इन स्पाइट ऑफ। क्या मीनिंग होता है, डिस्पाइट का मीनिंग क्या होता है, इन स्पाइट ऑफ। बात समझ में आई? चलिए तो आगे बढ़ते हैं यहाँ से, ये वाला पार्ट हमारा करेक्ट है, आंसर बना नो एरर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ये देखिए Dheeraj promised to marry, marry with, ये देखिए ये मैरी है। मैरी का यूज जब एक्टिव वॉइस में करते हैं तो इसके साथ किसी भी प्रेपोजिशन का यूज नहीं करते। मैरी का यूज शादी करने के सेंस में जब भी कभी हम लोग करते हैं तो इसका यूज यदि एक्टिव वॉइस में हो तो इसके साथ किसी भी प्रेपोजिशन का यूज नहीं करते, ठीक है। यहाँ देखिए धीरज ने मैरी को वादा किया, धीरज क्या है, एक लड़का है, मैरी क्या है, एक लड़की है। तो धीरज ने मैरी से वादा किया कि मैं तुमसे शादी करूंगा, तुमसे शादी करूंगा ना कि तुम्हारे साथ शादी करूंगा। हिंदी में भले ही हम लोग बोल देते हैं बोलचाल में के साथ, ठीक है, जैसे राम की शादी सीता के साथ हुई, ठीक है, हम लोग बोलचाल में भले ही बोल के निकल जाए, इंग्लिश में ऐसा गलती आपको नहीं करना है। सर हिंदी में तो हम लोग पढ़ते हैं ना साथ वाला, नहीं तेरा साथ है तो मुझे क्या कमी है, ठीक है, तो साथ वाला, तो साथ वाला वर्ड यहाँ पे विथ का यूज़ नहीं करें, क्योंकि विथ का मीनिंग या इंग्लिश को हम लोग कैसे सीखते हैं हिंदी के माध्यम से, तो हिंदी में जैसा सेंस आता है वैसा ही अप्रोप्रिएट वर्ड उठा के हम लोग यहाँ पे यूज़ कर लेते हैं। ऐसी गलती आप मत कीजिएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। ये देखिए डियर के साथ टू और इंटर के साथ इनटू, ये तो पता ही है अब आपको। अब ये देखिए रिजेंबल, रिजेंबल के साथ यहाँ पे फिर क्या विथ है, तो इसको हम लोग क्या कर दें, रिमूव कर दें। नेक्स्ट यहाँ से आगे चलते हैं, कुछ और क्वेश्चन को बनाने का प्रयास करते हैं। ये देखिए डिस्कस, डिस्कस के साथ विथ का यूज नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़े, local authorities have entered partnership with, देखिए ये enter partnership with, with private companies, तो इंटर के साथ इनटू का यूज नहीं होता, यहाँ पे इंटर के साथ इनटू का यूज नहीं किया गया है। पार्टनरशिप विथ, पार्टनरशिप के साथ यूज करते हैं विथ, तो वो पार्ट करेक्ट है। आंसर बना हमारा नो एरर, ठीक है। और यहाँ से अब आगे चलते हैं। अब इनके आगे देखिए, हमने आपको पिछले क्लास में भी इनके बारे में बताया था। ये क्या है, ये सारे के सारे कॉन्सेप्ट बेस्ड preposition हैं। ये सारे के सारे क्या हैं, तो ये सारे के सारे कॉन्सेप्ट बेस्ड preposition है, जिसको हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। At, in, on, upon, by, from, ठीक है, ऐसा हम लोगों ने बचपन से पढ़ा है, ठीक है। एबव माने ऊपर, ऑन का मतलब भी ऊपर, ओवर का मतलब भी ऊपर, सबका मीनिंग ऊपर, तो सब में क्या कंफ्यूजन है। इनका यूज़ भी करते हैं स्थान के साथ, एट का यूज़ भी करते हैं स्थान के साथ, इन का यूज़ भी करते हैं टाइम के साथ, विद इन का यूज़ भी करते हैं टाइम के साथ। नहीं, जैसे आप कहीं ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं इंक्वायरी के लिए, आप इंक्वायरी काउंटर पे पूछते हैं, रिसेप्शन काउंटर पे पूछते हैं, सर या मैडम जो भी वहाँ पे बैठे हों, ठीक है, तो हमारा बैच कितने दिनों में ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। और आप में से कई बच्चे समर वेकेशन वगैरह में आते हैं, ठीक है, तो उनका इरादा होता है कि एक डेढ़ महीने में ख़त्म हो जाए, दो महीने के पहले ख़त्म हो जाए, ठीक है। तो आपको बताया जाता है कि लगभग चार पाँच महीने। अच्छा चार पाँच महीना नहीं, उसके पहले नहीं हो जाएगा। अब ज़रा देखिए, वहाँ पे काउंटर पे जो भी आ, मेल या फीमेल आपको इंक्वायरी देने के लिए बैठा होता है, वो यदि इंग्लिश का थोड़ा जानकार होता है तो वो आपको समझाता है, नहीं नहीं बैच कंप्लीट हो जाएगा इन थ्री मंथ्स। अब ज़रा ध्यान दीजिए, उसने क्या कहा, इन थ्री मंथ्स। और इन का मतलब आप क्या समझते हैं, स्पोकन में हिंदी से यूज़ करते करते, हिंदी के तरीके से आप यूज़ करते करते इंग्लिश को भी आधा हिंदी बना के छोड़ जाते हैं। उस व्यक्ति ने क्या कहा, विद इन थ्री मंथ्स, और आपने क्या समझा, अच्छा इन लगा दिया ना, अच्छा इन लगा दिया मतलब तीन महीने के पहले। हम आप क्या करते हैं, अकेले गए थे इंक्वायरी लेने, अब आप अपने और दो चार पांच दोस्तों को भी फ़ोन करके वहीं से बताते हैं, भाई आ जाओ आ जाओ, सब लोग एक साथ एडमिशन ले लेते हैं, मैडम बता रही है इन थ्री मंथ्स, तीन महीने के अंदर हो जाएगा। जब आप ग्रामर को ठीक से समझने का प्रयास करेंगे तो आपको पता चलेगा विद इन का मतलब होता है उसके पहले, इन का मतलब होता है उसके बाद। क्या होता है, इन का मतलब होता है उसके बाद। बात समझ में आई? अब ये बातें आप में से कुछ विद्यार्थियों को, कुछ लोगों को, कुछ बच्चों को सस्पेंस में डाल रहा होगा। ये क्या बता रहे हैं सर, इनका मतलब तो होता है में, ठीक है, इनका मतलब होता है पहले। अब आप ये क्या बताने लगे सर, ये तो बिल्कुल गलत कॉन्सेप्ट है। भाई इसी तरीके से आपके ग्रामर में इंग्लिश को सीखा जाता है, समझा जाता है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। वो विदिन का मतलब उसके पहले, जैसे अगर हम कहें विद इन थ्री मंथ्स, मतलब है कि तीन महीने के पहले, तीन महीने से अंदर। अब तीन महीने में कितने दिन होते हैं, नब्बे, मतलब नाइन्टी डेज जो होगा वो आपका इंक्लूड उसमें नहीं है, एटी नाइन तक में आपका ओवर हो जाएगा। लेकिन यदि हम यूज़ कर लिए इन थ्री मंथ्स, मतलब कि नाइन्टी डे तो लगेगा ही, नाइन्टी से ज़्यादा लगेगा, नाइन्टी वन होगा, लेकिन एटी नाइन नहीं होगा। बात समझ में आ रही है? इस तरीके से आपके SSC एग्जाम में ढेर सारे क्वेश्चन पूछे गए। तो आइए अब इन पैटर्न के कुछ क्वेश्चन को भी हम लोग थोड़ा सा बनाने का प्रयास करते हैं और देखते हैं क्या है क्वेश्चन। काफ़ी आसान होता है इनको बनाना। यहाँ देखिए, आप यदि कहीं काम कर रहे हैं, ठीक है, जैसे मान लीजिए आप किसी एक्स वाई जेड कंपनी में काम करते हैं, तो आप बताएंगे कि I work, अगर वर्क वर्ड का यूज़ करेंगे तब तो आप एट का यूज़ करेंगे, ठीक है। लेकिन हम इसमें रिक्रूट हो गए हैं तो किसी कंपनी में आप काम करते हैं तो उसको बताने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं इनका, किसका, preposition इनका। तो यहाँ पे हम लोग एम्प्लॉयड ऑन का यूज़ नहीं करेंगे, यहाँ पे हम लोग किसका यूज़ करेंगे, इस ऑन की जगह यूज़ करेंगे preposition इनका, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Our new office will become operational from, यहाँ देखिए फ्रॉम का यूज़ नहीं करेंगे हम, किसका यूज़ करेंगे, हम यूज़ करेंगे इसकी जगह इन।
अब देखिए ये इन का मतलब इन अ वीक्स टाइम, मतलब एक सप्ताह के भीतर नहीं, एक सप्ताह के बाद। और देखिए ये वीक्स का स्पेलिंग भी गलत लिखा है, यहाँ पे आर्टिकल ए का यूज किया गया और ए एन के बाद जो भी नाउन या प्रोनाउन आता है सब कैसा रहता है, सिंगुलर रहता है। इसका करेक्ट आंसर क्या बनेगा? करेक्ट आंसर बनेगा option number A, option number A. ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे Seli is a near extinct language, spoken in होगा, फॉर नहीं, स्पोकन इन। जैसे मान लीजिए कोई भाषा केवल दिल्ली में बोली जाती हो तो spoken in only in Delhi. ठीक है, नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़े हम लोग। ये देखिए ये एक ईडियम एंड फ्रेजेस है, ईडियम एंड फ्रेजेस है। क्या है भाई ईडियम एंड फ्रेजेस? तो इसको आप याद कीजिए, कैश इन ऑन। देखिए यहाँ पे दो प्रेपोजिशन यूज होता है। कैश इन ऑन का मतलब होता है मौके का भरपूर फायदा उठाना, मौके का भरपूर फायदा उठाना। ठीक है, जैसे याद कीजिए हम लोग जब बचपन में थे, छोटे थे, तो जो भी चीज़ आपको खाने पीने की चीज़ें अच्छी लगती थी, यदि कभी घर पे पेरेंट ना हो तो जम के मौके का फ़ायदा उठाते थे। ठीक है, तो आपको जो भी करना था, जितना खाना था, खूब चोरी किए, खूब खाए पिए, मौज उड़ाए। ऐसे ही हम लोग बड़ा होने पर भी करते हैं, जब भी कभी कोई मौका मिल जाए तो मौके का भरपूर फ़ायदा उठाने का प्रयास करते हैं। ठीक है, उसके लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, तो उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं कैश इन ऑन। क्या यूज़ करते हैं? कैश इन ऑन। ठीक है, कैश इन ऑन, इसको आप हमेशा ऐसे ही याद रखिएगा, कैश इन ऑन। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे बढ़ते हैं। We don't really want a large house, we are looking for. देखिए लुक फॉर का मीनिंग होता है देखना, ढूंढना, comfort and some convenience. In और ऑन का यहाँ पे यूज नहीं होगा, प्राइस के साथ यूज करते हैं एट। प्राइस के साथ क्या यूज करते हैं? एट। तो यहाँ पे हम लोग यूज करेंगे एट, तो ऑन की जगह यूज करेंगे एट। ठीक है, अब इस क्वेश्चन में आपको क्या करना है, तो वो पार्ट आपको ढूंढ के बताना है जिसमें ग्रामेटिकली गलती थी, जो ग्रामेटिकली इनकरेक्ट था। तो यहाँ देखिए ये वाला पार्ट कहाँ दिया हुआ है, इस वाले पार्ट में दिया हुआ है, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर ए। तो कभी-कभी आपसे इनकरेक्ट ढूंढने को बताया जाता है किस पार्ट में गलती है। ठीक है, कभी-कभी आपसे करेक्ट ढूंढने के लिए कहा जाता है। यहाँ देखिए हम लोग क्या करते हैं, कंट्रीब्यूशन के साथ fix preposition है टू, कंट्रीब्यूशन के साथ क्या यूज करते हैं, कंट्रीब्यूशन टू फिक्स है। एकदम ऐसे ही आप इसको याद कर लीजिए, एक परसेंट दिमाग इसमें लगाने की ज़रूरत नहीं है। कहीं भी आपको कंट्रीब्यूशन दिखाई पड़े, कंट्रीब्यूशन के साथ सिंपली आप यूज कीजिएगा टू। क्या यूज करेंगे, टू।
आगे बढ़ते हैं यहाँ से, ये देखिए डाइव, डाइव के साथ यूज करते इनटू। देखिए जब भी कभी स्थिति में, अवस्था में, स्टेट में परिवर्तन आपको दिखाना हो, एक प्लेस से दूसरे प्लेस में जाना हो या दूसरे से पहले में आना हो, तो चेंज इन स्टेट आपको दिखाना हो तो चेंज इन स्टेट को दिखाने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं प्रीपोजिशन इनटू। क्या यूज़ करते हैं? इनटू। तो देखिए डाइव पुल, पुल मतलब तालाब, मतलब आप डाइव किए तो डाइव करने के पहले डाइव कीजिएगा कहाँ? तालाब में। तालाब में क्या है? पानी है। तो डाइव करने के पहले आप कहाँ थे? एयर में, ठीक है। और जैसे ही डाइव किए कहाँ चले गए? वाटर में। तो आपका जो स्टेट था वो चेंज किया, फ्रॉम एयर टू कहाँ चले गए आप? लिक्विड। तो जैसे ही अवस्था परिवर्तन हो, ठीक है, इसको दर्शाने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं? इनटू का यूज़ करते हैं। तो इसमें हम लोग क्या यूज़ करेंगे? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग। परसिस्ट के साथ आपको कुछ नहीं करना है, fix preposition है परसिस्ट इन, ये पिछले क्लास में हम लोग पढ़े थे परसिस्ट इन। एक बात और आपको याद रखना है, कोई भी preposition हो, क्या हो, कोई भी preposition हो, ठीक है, कोई भी preposition हो, कोई भी preposition हो टू को छोड़ के, इसके बाद यदि कोई भी मेन वर्ब आए तो उसको कन्वर्ट कर देना है फोर्थ फॉर्म में, दैट इज आईएनजी फॉर्म में, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इन डूइंग, यहाँ देखिए फॉर डूइंग, ठीक है, टू को छोड़ के। नेक्स्ट यहाँ पे आइए, with each passing day he was going in more trouble. देखिए लगातार वो ज़्यादा समस्याओं में, परेशानी में घिरता जा रहा है, मतलब अभी कम समस्या में है, अब आगे चल के समस्या उसकी और बढ़ गई, तो उसके स्टेट में, अवस्था में परिवर्तन हुआ कि नहीं हुआ। अवस्था में परिवर्तन को दर्शाने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, तो हम लोग यूज़ करते हैं इनटू का। तो इसलिए यहाँ पे हम लोग गेट के साथ इन का नहीं बल्कि यूज़ करेंगे इनटू का, ठीक है। गेट इनटू ट्रबल एक फ्रेज भी है जिसका मीनिंग होता है समस्याओं में, मुसीबत में फंस जाना। नेक्स्ट आगे बढ़े हम लोग यहाँ से। My hotel in Goa had a wonderful view of sea, ठीक है, कहाँ से अच्छा सीन दिखाई पड़ता है, कहाँ से दिखाई पड़ता है? इन द विंडो नहीं, खिड़की में नहीं, खिड़की से। तो इन की जगह क्या यूज़ करेंगे, इनकी जगह यूज़ करते हैं फ्रॉम। देखिए कितने आसान होते हैं, ठीक है, ये बड़ा आसान सा कॉन्सेप्ट होता है। यहाँ देखिए इसमें फिर कुछ नहीं करने की जरूरत है, प्रिवेंट आपको दिखाई दिया, प्रिवेंट समवन, तो ये हो गया समवन फ्रॉम डूइंग समथिंग, तो यहाँ पे टू की जगह क्या यूज़ करेंगे, यहाँ पे यूज़ करेंगे फ्रॉम, और स्मोक की जगह smoking, prevent someone from doing something. Next यहाँ पे आ गया यह डिसवेड, डिसवेड के साथ भी वही काम करते हैं, जो मीनिंग है प्रिवेंट का वही मीनिंग है डिसवेड का, तो दोनों के साथ एक ही काम करते हैं, prevent someone from doing something, dissuade someone from doing something. तो हमारा आंसर क्या बनेगा, ये ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, लैक ऑफ, देखिए लैक के साथ ऑफ का यूज होता है, lack of education did not prevent, फिर से वही बात, देखिए prevent someone from doing something, तो यहाँ क्या यूज करेंगे, फ्रॉम बिकमिंग, ठीक है। नेक्स्ट आगे अगले क्वेश्चन में चलते हैं। We have sufficient food and clothing, about नहीं भाई, यहाँ पे क्या यूज करेंगे, फॉर ना। हम लोगों के पास सफिशियंट मात्रा में फूड और कपड़े हैं, किन के लिए, फ्लड विक्टिम्स के लिए। तो के लिए का इंग्लिश फॉर, तेरे लिए सिग्नल तोड़ ताड़ के, ठीक है, इस तरीके से बात समझिए। नेक्स्ट आगे बढ़े, I have sorry I never miss a cricket match as, चूंकि I am fond of, देखिए फॉन्ड के साथ हमेशा क्या लगाते हैं, of. Fond of cricket from childhood नहीं, इसके साथ यहाँ क्या लगाते हैं, यहाँ लगाते हैं सिंस। अब इसके लिए हमने आपको टाइम एंड टेंस पढ़ाते समय बताया था कि फ्रॉम का यूज करते हैं ऐसे टाइम इंडिकेटिंग वर्ड के साथ जो प्रॉपर नाउन का रोल प्ले करता है, लेकिन ऐसा कोई भी टाइम इंडिकेटिंग वर्ड जो प्रॉपर नाउन का रोल प्ले नहीं करता, वो कॉमन नाउन का रोल प्ले करता है, उसके साथ हम लोग यूज करते हैं फॉर का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़े। Social media department is heedless at the moment and and many are, ये देखिए वाई विथ, ये देखिए इसका रियल मीनिंग क्या होता है, वी आई ई वाई, इसके साथ यूज करते हैं हम लोग विथ। वाई विथ का मतलब ये fix preposition है, वाई विथ मीनिंग होता है टू कम्पीट विथ, मीनिंग क्या होता है टू कम्पीट विथ, किसी के साथ प्रतिस्पर्धा करना। तो यहाँ टू के जगह क्या यूज करेंगे, टू के जगह यूज करेंगे विथ, ठीक है। वाई का जब वाइंग लिखते हैं तो वहाँ पे आई की जगह यूज करते हैं हम लोग वाई, ठीक है। नेक्स्ट, रिस्पॉन्सिबल के साथ दो ही preposition यूज होता है, ऑफ या फॉर। रिस्पॉन्सिबल के साथ सिर्फ और सिर्फ दो preposition यूज होता है, ऑफ और फॉर, दोनों ही करेक्ट है। आ जाइए देखिए यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल के साथ फॉर लगा हुआ है तो ये पार्ट हमारा कैसा है, करेक्ट है। तो हमारा आंसर क्या बनेगा, नो सब्स्टिट्यूशन रिक्वायर्ड, किसी चेंज की कोई ज़रूरत नहीं है। इसको भी आप याद रखिए, प्लेड के साथ क्या यूज करते हैं, फॉर का। प्लेड के साथ क्या यूज करते हैं, फॉर, ठीक है। प्लेड फॉर मतलब बहाना बनाना, तर्क देना। माई होटल्स ऑफर टू, अब देखिए मोस्ट होटल्स ऑफर, ऑफर के साथ क्या टू, जब किसी डेस्टिनेशन की बात आपको करनी हो तो उसको बताने के लिए, उसको एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग यूज करते हैं preposition टू का। किसका यूज करते हैं, preposition टू का यूज करते हैं, ठीक है। ऑफर टू देयर गेस्ट, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, a heavy fine will be inflict, inflict के साथ यूज करते हैं हम लोग विथ का नहीं बल्कि यूज करते हैं ऑन का। Inflict on, impose on, inflict on, impose, sorry, inflict on, impose on, I M P O S E, impose on, impose on, ठीक है, इम्पोज ऑन, इन्फ्लिक्ट ऑन, इन दोनों का मतलब होता है किसी के ऊपर लाद देना, कुछ थोप देना। जैसे देखिए ये जो पेट्रोल डीजल का दाम बढ़ता है, ये जो पब्लिक है इसके ऊपर इनडायरेक्टली एक प्रकार से कहें तो टैक्स इम्पोज कर दिया जाता है, ठीक है, टैक्स इम्पोज हो गया, ठीक है।
तो इसके साथ हम लोग क्या यूज करते हैं, ऑन का यूज करते हैं। आप इसको याद रखिएगा, ये fix preposition है, इसमें दिमाग लगाने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। अब यहाँ पे बिहेवियर मॉडिफिकेशन टेक्निक्स, ये कोई टेक्निक्स है, ठीक है, are often used to the training, to the training नहीं, फॉर द ट्रेनिंग। यदि हम टू लगाएंगे तो यहाँ पे ट्रेनिंग की जगह यूज करना होगा ट्रेन, यूज्ड टू ट्रेन, तो ट्रेन लिखेंगे तो ऑफ पुलिस डॉग्स नहीं होगा, पुलिस के जो कुत्ते होते हैं उनके ट्रेनिंग के लिए यूज किया जाता है। यहाँ पे फिर वही बात, तेरे लिए सिग्नल तोड़ ताड़ के, तो क्या यूज करेंगे, फॉर का यूज करेंगे। Next, what a relief to sit down under, sorry sit down after walking in the park, from an hour नहीं, for an hour, F O R for, ठीक है, एक घंटे से। यहाँ पे देखिए क्या यूज किया जा रहा है, I will stop to refreshment, I will stop to नहीं, फॉर रिफ्रेशमेंट ना, आप रिफ्रेशमेंट के लिए रुकेंगे, ठीक है, फिर वही बात, तेरे लिए। नेक्स्ट ये देखिए नो साइन ऑफ रिकॉग्निशन, ये देखिए नो क्या है, एडजेक्टिव, एडजेक्टिव के बाद क्या आता है, नाउन आता है। देखिए साइन, ठीक है, हमने आपको बताया था कि साइन का यूज यदि in the form of noun होगा तो उसके साथ preposition आएगा, साइन का use in the form of verb होगा तो उसके साथ कोई भी preposition यूज नहीं किया जाएगा। नो क्या होता है, एडजेक्टिव होता है, एडजेक्टिव के बाद क्या आएगा, नाउन आएगा, तो ये क्या हो गया, नाउन, नाउन है तो ये preposition करेक्ट है, करेक्ट है तो आंसर क्या हो जाएगा, नो इंप्रूवमेंट। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, the launch of the small electric car will depend, depend के साथ टू का यूज नहीं होता है, इसको भी आप याद रखें, डिपेंड के साथ ऑन का यूज करते हैं, कभी कभी डिपेंड के साथ अपॉन का यूज भी किया जाता है, दोनों सही है, ठीक है। यहाँ पे finally Ananya found her pet kitten over the top, over the top of the branch नहीं, on the top of the branch, on the top of the branch, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, the guards in the colony always keep, देखिए ये एक ईडियम एंड फ्रेजेज है पूरा, keep an eye on, keep an eye on, तो यहाँ पे कीप एन आई तो हो गया, यहाँ पे क्या यूज करेंगे, ऑन का यूज करेंगे। ये पूरा का पूरा क्या है, फ्रेज है, कीप एन आई ऑन, इसका मतलब होता है किसी पे नजर रखना, निगरानी रखना, ठीक है, keep an eye on. Next, I am going on a holiday होता है, टू अ हॉलीडे नहीं, टू ये कोई डेस्टिनेशन है, ये किसी जगह का नाम नहीं है, यहाँ क्या यूज करेंगे, on. I am going on a holiday, इसको याद रखिएगा, आप भी हॉलीडे पे जाते ही रहते हैं तो आपको यूज रखना है, याद रखना है on holiday. Employees were, employees were given incentives, देखिए ये बेस्ट, बेस्ट के साथ फिर क्या यूज करेंगे, ऑन।
फिर ये वही बात है, डिसअपॉइंट, ये क्या लगा हुआ है, टू लगा हुआ है। अब ये देखिए टू बी फेल्ड, तो ये हम लोग यूज़ करेंगे ना, डिसअपॉइंट के साथ क्या यूज़ करें, ऑन फेलिंग, फेल करने पर। He was greatly disappointed on failing again, मतलब फिर से जब वो फेल किया, दोबारा जब वो फेल किया। अब ये देखिए इसको कैसे आप पहचान सकते हैं, ये टू लगा हुआ है, टू बी फेल्ड मतलब उसको फेल कर दिया गया इसलिए वो दुखी हो गया, ठीक है। ऐसा नहीं होना चाहिए, दुखी होने का काम कौन कर रहा है, ये ये है हमारा मेन वर्ब, इस काम को करने वाला सब्जेक्ट यही है। तो यदि किसी का काम को करने वाला मेन वर्ब का जो रियल डूअर होता है वो यदि उसके लेफ्ट में लिखा हो तो सेंटेंस कहाँ रखते हैं हम लोग, एक्टिव में। तो एक्टिव में रखना है इसलिए हम यहाँ पे टू बी फेल्ड का यूज़ नहीं करेंगे। अब ये देखिए ये टू के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है और यहाँ पे ये फर्स्ट फॉर्म नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी कैंसिल हो गया। अब चूंकि इसको रखना है किसमें, एक्टिव में रखना है, इसलिए यहाँ पे बाय बीइंग फेल्ड का यूज़ भी हम लोग नहीं करेंगे। तो हमारे पास एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग, the injustice from the sentence pronounced. अब प्रोनाउंस्ड के साथ देखिए यहाँ पे क्या यूज़ किया गया, ए वर्ब। तो यहाँ पे ए वर्ब का यूज़ नहीं होगा, यहाँ पे क्या यूज़ होगा, तो the injustice from the sentence pronounced, pronounced on, pronounced on, ठीक है। प्रोनाउंस्ड ऑन या प्रोनाउंस के साथ हम लोग ओवर का यूज़ भी करते हैं, तो हम लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं ऑन या ओवर का। अब यहाँ पे देखें एबव that great scientist, तो यहाँ पे हम लोग यूज़ कर लेंगे over, pronounced over, pronounced over, ये ज़्यादा सूटेबल है यहाँ पे, pronounced over. Next, I visited my friend to whom, यहाँ पे देखिए जिसके साथ I had made an appointment, तो जिसके साथ, साथ के लिए क्या यूज़ करें, तेरा साथ है तो फिर से वही बात यूज़ करेंगे विथ, क्या यूज़ करेंगे, विथ, ठीक है, विथ हुम। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, द रिक्रूटर्स वर प्लीज्ड। अब देखिए प्लीज के साथ पैसिव में, एक्टिव में नहीं, ये देखिए पैसिव में चला गया, वॉज वर, वॉज वर के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म, मतलब सेंटेंस का है पैसिव में, ये वर्ब कहाँ चला गया, पैसिव में, पैसिव में हो तो इसके साथ हम लोग यूज करते हैं विथ का, किसका यूज करते हैं, विथ का यूज करते हैं। बात समझ में आ रही है। तो इस तरीके से हम लोग fix preposition को याद रख के ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हैं जिसको हम लोग इजीली बना सकते हैं। और ये सारे के सारे क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं, सारे के सारे क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर, रिसेंट ईयर के एग्जाम में पूछे गए। ठीक है, आइए कुछ और क्वेश्चन को हम लोग यहाँ से सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। अब फ्रेश इंटरेस्ट, यहाँ पे देखिए कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है, ये फिलर का क्वेश्चन है, यहाँ पे लगा हुआ है ऑन, तो आप सिर्फ और सिर्फ वही वर्ड यूज़ कर सकते हैं जो ऑन लेता हो। और इसमें सबसे बढ़िया एग्जाम्पल आपको दिखाई देता है डिपेंड। ठीक है, आइए एक दो और क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे देखने का प्रयास करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा ऑफ और ओ डबल ऑफ से रिलेटेड। यहाँ पे आइए, old lady nearly डेड फ्रॉम फ्राइट। अब देखिए यहाँ पे आपके एग्जाम में बड़ा मज़ेदार क्वेश्चन आता है। डाई के साथ ऑफ भी लगाते हैं, डाई के साथ फ्रॉम भी लगाते हैं। अब डाई का मतलब बाल रंगना वाला डाई मत समझ लेना भाई, ठीक है, जिसको आप लोग बाल में यूज़ करते रहते हैं, लाल, हरा, पीला, वाइट, पता नहीं किस किस टाइप का कलर आप बनाते रहते हैं बाल का, ठीक है। चलिए अब देखिए डाई के साथ ऑफ का यूज़ कब करते हैं और डाई के साथ फ्रॉम का यूज़ कब करते हैं। डाई के साथ ऑफ का यूज़ हम लोग करते हैं सामान्य तौर पे ऐसी किसी भी बीमारी को एक्सप्रेस करने के लिए या बीमारी से मौत होने के लिए या मौत होने का सेंस एक्सप्रेस करने के लिए। जैसे किसी को कैंसर हो जाए, कैंसर हो जाएगा तुरंत मरेगा क्या? नहीं मरेगा, तो उसको एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं डाई के साथ ऑफ का। लेकिन यदि किसी को कोई ऐसी बीमारी हो जाए जिससे मृत्यु शॉर्ट टर्म में होती है, जैसे आपके SSC में 2012-13 में एक क्वेश्चन पूछा गया टीटीसी फीवर, टीटीसी फीवर। अब इस टीटीसी फीवर को एक लकी फिल्म आई थी सलमान खान की, याद कीजिए, आएगा कोई ऐसा करके गाना था उसमें, लकी लिप्स, ठीक है। तो उसमें मिथुन दा, मिथुन चक्रवर्ती हैं और वो इंट्रोड्यूस करते हैं टीटीसी फीवर। अब ये टीटीसी फीवर एक ऐसा फीवर है जिसके होने से व्यक्ति की मृत्यु बहुत कम समय में हो जाती है, ठीक है। और ऐसा ही एक बीमारी होता है इंसेफेलाइटिस, ठीक है। तो ऐसी कुछ बीमारियों को यदि यूज़ किया जाए डाई के साथ, तो ऐसी बीमारियों को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं डाई के साथ फ्रॉम का। किसका? डाई के साथ फ्रॉम का। लेकिन यदि किसी को एड्स हो जाए, किसी को जॉन्डिस हो जाए, किसी को कैंसर हो जाए, ठीक है, हेपेटाइटिस हो जाए, तो क्या इन बीमारियों से व्यक्ति की मृत्यु तुरंत हो जाएगी? नहीं होगी, लंबे समय के बाद होती है। तो यदि मौत किसी बीमारी से हो और वो यदि शॉर्ट टर्म में हो तो हम लोग यूज़ करेंगे फ्रॉम का, लॉन्ग टर्म में हो तो हम लोग यूज़ करेंगे ऑफ का, ठीक है। दूसरी बात, यदि किसी की मृत्यु भूखमरी से हो जाती है, ठीक है, जैसे अभी आप यूक्रेन में देख रहे हैं, यूक्रेन के कई इलाकों में भूखमरी की स्थिति बनी हुई है, भूख से मौत हो जाए, भय से मौत हो जाए, ठीक है, किसी प्रभाव से, किसी एक्सटर्नल इफेक्ट के कारण उसकी यदि मौत हो जाए, तो ऐसे सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग डाई के साथ यूज करते हैं फ्रॉम का। डाई के साथ क्या यूज करेंगे? फ्रॉम का। जब मौत कैसे होगा? किसी एक्सटर्नल इफेक्ट से होगा। बात समझ में आई? चलिए तो अब आते हैं यहाँ पे, the old lady nearly died from fright. Fright का मीनिंग होता है फियर। इस फ्राइट का मीनिंग क्या होता है? इस फ्राइट का मीनिंग होता है फियर। तो भाई क्या है? कोई एक्सटर्नल इफेक्ट है। एक्सटर्नल इफेक्ट है तो क्या यूज करेंगे? डाई के साथ फ्रॉम का, ठीक है। डाई के साथ क्या यूज करेंगे? फ्रॉम का। देख लीजिए डाई के साथ फ्रॉम है, यहाँ किसी चेंज की कोई जरूरत नहीं है, यहाँ पे ऑलरेडी डेड के साथ क्या यूज किया गया है? फ्रॉम। तो डाई हो या डेड हो, दोनों के साथ एक ही कंडीशन को हम लोग यूज करेंगे, दोनों सेम मीनिंग वाले वर्ड हैं, ठीक है। नेक्स्ट आइए एक दो और क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे देखने का प्रयास करते हैं।
Though she was able to finish the work on time, हालांकि वो सही समय पे काम को ख़त्म करने में, पूरा करने में सक्षम थी, योग्य थी। She could not do that out in fear. Out in fear नहीं होता है भाई, ये पूरा का पूरा फ्रेज है, आप इसको याद रखिएगा। आउट ऑफ फीवर क्या होता है? आउट ऑफ फीवर होता है। क्या होता है? आउट ऑफ फियर, ठीक है, आउट ऑफ फियर। नेक्स्ट चलते हैं एक और क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे देखिए, the man with a lost eye have been accuse. Accuse के साथ फॉर का यूज नहीं करते, एक्यूज के साथ किसका यूज करते हैं? ऑफ का। किसका यूज करते हैं? ऑफ का यूज करते हैं। ये सब fix preposition. तो इस तरीके से आप इन चीज़ों को याद रखें, याद करने का प्रयास करें और जितना याद करेंगे उतना स्मूथली क्वेश्चन आप preposition का बना सकते, मतलब preposition आपके लिए उतना ही स्मूथ होगा, ठीक है। तो आज के क्लास को हम लोग यहीं पे कंक्लूड करते हैं, मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में। तब तक के लिए आप सबों का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।